हेलो फ्रेंड्स, मैं इंद्रजीत आपके अपने यूट्यूब चैनल Examdwar में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हाजिर हूं इस वक्त फिर से एक नए सेशन में और हिस्ट्री, इसमें हम बात करेंगे हिस्ट्री सब्जेक्ट की, यानी CTET और DSSSB की जो वैकेंसी आई है टीजीटी की, उसके लिए हम स्पेशल क्लास चला रहे हैं और वो एसएसटी का सब्जेक्ट है। हम इससे पहले दो क्लास कर चुके हैं जिसमें हमने पॉलिटी की बात की, अब हम पढ़ेंगे हिस्ट्री के बारे में। तो चलिए देखते हैं, हिस्ट्री की शुरुआत करते हैं। आज पहला क्लास हमारा हिस्ट्री का, तो भारतीय इतिहास के बारे में जानेंगे। और सबसे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, यहाँ आपको बेहतर तैयारी कराई जाती है। हिस्ट्री में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, कौन-कौन से टॉपिक को हम पढ़ेंगे, उसके बारे में हम थोड़ा सा ओवरव्यू देख लेते हैं। हम प्राचीन इतिहास से शुरू करेंगे। प्राचीन, प्राचीन भारत के ऐतिहासिक स्रोत, पाषाण काल, हड़प्पा सभ्यता, वैदिक काल, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, शैव एवं भागवत धर्म, ये सभी जो आप देख सक, जो, जो आपको इसमें दिख रहा है, गुप्त काल, गुप्तोत्तर काल, प्राचीन भारत में स्थापत्य कला। उसके बाद फिर हम चले जाएंगे मध्यकालीन भारत पे। उसके बाद फिर इसके कुछ करेंगे जिसमें भारत पर मुस्लिम आक्रमण, दिल्ली सल्तनत, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद व लोधी वंश, विजयनगर साम्राज्य, दिल्ली सल्तनत प्रशासन, भक्ति सूफी संत, मुगल वंश, और ये सब करते हुए आके मुगल वंश, बाबर, हुमायूं, शेरशाह, अकबर, सभी के बारे में पढ़ेंगे एक तरफ से। फिर उसके बाद हम चले जाएंगे आधुनिक भारत पे। आधुनिक भारत पे भी हम इन सभी टॉपिक को देखेंगे जो आपको इसमें दिख रहा है। ये सभी टॉपिक करते हुए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ब्रिटिश भारत में शिक्षा का विकास, ये सभी मैं सिर्फ आपको अभी ये ओवरव्यू दे रहा हूँ। जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ेगा ये सभी टॉपिक हम कवर करते चलेंगे। तो इस तरह ये सभी आगे जाएंगे और अंत में एक विविध का, एक विविध का होगा जो सारे टॉपिक्स रहेगा एक चैप्टर। चलिए तो शुरू करते हैं इतिहास का अपना पहला आज का सेशन, क्लास वन है इतिहास का। इससे पहले पॉलिटी, पॉलिटी का क्लास हो चुका है, पॉलिटी का दो क्लास हो चुका है। आज हम हिस्ट्री शुरू करते हैं पहले क्लास के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हिस्ट्री, इतिहास। इतिहास तीन तरह के होते हैं। इतिहास कितने हैं? तीन तरह के। कौन सा? प्रागैतिहासिक इतिहास, अर्ध, अर्ध ऐतिहासिक काल और तीसरा है ऐतिहासिक काल। चलिए पहले है प्रागैतिहासिक काल। इसको कौन सा है? मानव उत्पत्ति से तीन हजार ईसा पूर्व तक इसको कहा गया है प्रागैतिहासिक काल, यानी प्री हिस्टोरिक पीरियड। उसके बाद है आध ऐतिहासिक काल, इसको कहा गया प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड। और तीसरा है ऐतिहासिक काल यानी हिस्टोरिकल पीरियड। तो प्री हिस्टोरिक पीरियड कौन सा है? तो यह है मानव उत्पत्ति से तीन हजार ईसा पूर्व तक के काल को प्री हिस्टोरिक कहा गया है। चलिए दूसरा है प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड, इसे कब से कब तक कहा गया है? तो तीन हजार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक। कितना? तीन हजार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व तक इसे कहा गया है प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड यानी आध ऐतिहासिक काल। चलिए आगे है तीसरा, यह है ऐतिहासिक काल यानी हिस्टोरिकल पीरियड। ये कब से कब है?
तो ये 600 ईस्वी पूर्व से आगे तक है। चलिए आगे देखते हैं। अब है पुरातात्विक साक्ष्य अध्ययन का एकमात्र स्रोत, क्योंकि लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। कौन सा है? ये प्री हिस्टोरिक पीरियड का है। चलिए लिखित में है लिखित साक्ष्य उपलब्ध किंतु अपठनीय, इसका लिखित कोई भी साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। किसका? प्री हिस्टोरिक का। और है प्रोटो हिस्टोरिक यानी आद्य ऐतिहासिक काल, तो इसका लिखित साक्ष्य तो है लेकिन ये पढ़ने योग्य नहीं है, पठनीय नहीं है, अपठनीय यानी पढ़ने योग्य नहीं है। बच गया ऐतिहासिक काल यानी हिस्टोरिकल पीरियड। पुरातात्विक एवं साहित्यिक दोनों प्रकार के साक्ष्य उपलब्ध है, इसलिए इसको हिस्टोरिकल पीरियड कहते हैं। अब समझ गए। प्री, एक बार मैं फिर से इसे बताता हूँ, प्री हिस्टोरिकल पीरियड कौन सा हुआ? तो 3000 ईस्वी पूर्व तक, मानव उत्पत्ति से 3000 ईस्वी पूर्व तक, और इसका साक्ष्य एक भी साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, मतलब लिखित एक भी साक्ष्य अभी नहीं है, तो इसीलिए इसको कहते हैं प्रागैतिहासिक काल यानी प्री हिस्टोरिकल पीरियड। दूसरा था आद्य ऐतिहासिक यानी प्रो हिस्टोरिकल, प्रो हिस्टोरिकल पीरियड, और ये 3000 से 600 ईसा पूर्व तक, इसका लिखित साक्ष्य तो है, लिखा हुआ तो है, लेकिन वो अपठनीय है, पढ़ने योग्य नहीं है। और जो हिस्टोरिकल पीरियड है उसका पुरातात्विक एवं साहित्यिक दोनों प्रकार के साक्ष्य उपलब्ध है। चलिए अब चलते हैं आगे और इसके बारे में जानते हैं कुछ और। किसी व्यक्ति, समाज अथवा देश से संबंधित महत्वपूर्ण, विशिष्ट व सार्वजनिक क्षेत्र की घटनाओं, तथ्यों आदि का कालक्रमिक विवरण क्या कहलाता है? इतिहास कहलाता है। चलिए आगे चलते हैं। अब इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? तो इतिहास का पिता हेरोडोटस को कहा जाता है। किसको? हेरोडोटस। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, सीधे पूछ लेगा आपको इतिहास का पिता किसे कहा जाता है। सेम इसी टाइप ऑप्शन चार आपको कोई दे देगा, उसमें एक हेरोडोटस जरूर होगा। तो चलिए इसका आंसर हो गया। आगे चलते हैं। प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित प्रथम वास्तविक पुस्तक किसे माना जाता है? कौन से भारत से? प्राचीन भारत से। तो इसे माना जाता है राजतरंगिणी को। प्राचीन भारत से इतिहास से संबंधित पुस्तक कौन सी है? राजतरंगिणी। चलिए, उत्कीर्ण चिन्ह वाले प्राचीनतम सिक्के क्या कहलाते हैं? तो ये आहत सिक्के कहलाते हैं। ये सीधे इसी टाइप से प्रश्न पूछ लिए जाएंगे। उत्कीर्ण चिन्ह वाले सिक्के क्या कहलाते हैं? चार ऑप्शन देंगे, उसमें आपको आहत सिक्के होंगे, तो ये क्या कहलाएंगे? आहत सिक्के। आगे चलते हैं। सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ये मुद्रा शास्त्र कहा, कहा जाता है, न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। किसको? सिक्कों के अध्ययन को। सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? न्यूमिस्मेटिक्स या मुद्रा शास्त्र। चलिए आगे चलते हैं। अगला है, भारत में प्रागैतिहासिक खोज प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये दिया जाता है डॉक्टर प्राइमरोज को। किसको? डॉक्टर प्राइमरोज। क्या है ये? प्रागैतिहासिक खोज। चलिए आगे चलते हैं। अगला है, भारतीय प्रागैतिहासिक अध्ययन से संबंधित प्री हिस्टोरिक इंडिया किसकी कृति है? तो यह है स्टुअर्ट पिगट की। चीनी यात्रियों ने अपने यात्रा वृत्तांत में भारत के लिए किस शब्द का प्रयोग किया था? तो ये किया था इंतु का। किसने किया था? चीनी यात्रियों ने। चलिए आगे चलते हैं।
उत्कीर्ण लेखों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ये अभिलेख शास्त्र कहा जाता है। किसको? उत्कीर्ण लेखों के अध्ययन को। आगे चलते हैं, लिपियों के विकास के अध्ययन को पूरा लिपि विद्या कहा जाता है। किसको? लिपियों के विकास के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पूरा लिपि विद्या। सर्वप्रथम भारतवर्ष नाम का उल्लेख किस अभिलेख से प्राप्त हुआ था? तो भारतवर्ष का जो नाम का उल्लेख हुआ था किस अभिलेख से हुआ था? ये हुआ था सबसे पहले हाथी गुफा अभिलेख से। चलिए अगला देखते हैं, प्राचीन भारत का सर्वप्रथम सुनियोजित इतिहास किसने तैयार किया? तो ये किया था वी ए स्मिथ ने। किसका? सर्वप्रथम सुनियोजित इतिहास किसने? वी ए स्मिथ ने। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के लिए किन स्रोतों का प्रयोग किया जाता है? कौन कौन से स्रोत हैं? तो वो धार्मिक ग्रंथ और ऐतिहासिक ग्रंथ, पुरातात्विक साक्ष्य तथा विदेशी विवरण। यानी भारत प्राचीन भारतीय इतिहास है उसको जानने के लिए इन सभी का उपयोग किया जाता है। किसका किसका? धार्मिक ग्रंथ हो गया, ऐतिहासिक ग्रंथ हो गया, पुरातात्विक साक्ष्य हो गया या फिर विदेशी विवरण हो गया। चलिए आगे चलते हैं, ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किस विद्वान ने पढ़ा था? तो ये पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने, और ये कब पढ़ा था? तो अठारह सौ सैंतीस में पढ़ा गया था इनके द्वारा। कौन सी लिपि? ब्राह्मी लिपि अठारह सौ सैंतीस में पढ़ा गया था जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, भारत के प्राचीनतम ग्रंथ वेदों का संकलनकर्ता किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? तो महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास, यानी महर्षि वेदव्यास को माना जाता है। क्या? भारत के प्राचीनतम ग्रंथ वेदों का संकलनकर्ता। ये आपसे सीधे पूछ लेगा, वेदों का संकलनकर्ता किसे माना जाता है, इस टाइप से सीधे आपसे पूछ लेगा। वेदों का संकलनकर्ता किसे माना जाता है? तो ऑप्शन में होगा आपको महर्षि वेदव्यास या महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास। तो सही आंसर हो जाएगा महर्षि वेदव्यास। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, पौराणिक मान्यता के अनुसार भारत के प्राचीनतम राजा कौन थे? तो ये थे वैवस्वत मनु। कौन सी मान्यता के अनुसार? तो पौराणिक मान्यता के अनुसार। वायु पुराण में किस वंश का उल्लेख है? किसमें? वायु पुराण में। तो यह है गुप्त वंश का उल्लेख है। अगला है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र से किस वंश के इतिहास की जानकारी मिलती है? तो ये मिलती है मौर्य वंश की। किसके अर्थशास्त्र है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मौर्य वंश की हमें जानकारी मिलती है। अगला है, जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तो जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास हमें कल्पसूत्र से प्राप्त होता है। अगला है, प्रमुख अभिलेख व उसके शासक, जो अभिलेख अभिलेख है और उसका शासक कौन है इसके बारे में दिया गया है। अभिलेख और शासक आप देख सकते हैं। चलिए कर देखते हैं क्या है। तो हाथी गुफा अभिलेख और इसके शासक कौन है? तो कलिंग नरेश खारवेल। किसके शासक है? हाथी गुफा अभिलेख के। दूसरा है एहोल अभिलेख, इसके शासक है पुलकेशिन द्वितीय। नासिक अभिलेख और इसके शासक है गौतमी बलश्री। जूनागढ़ अभिलेख, इसके शासक है रुद्रदामन। प्रयाग स्तंभ अभिलेख, इसके शासक है समुद्रगुप्त। अगला है मंदसौर अभिलेख और इसके शासक है मालवा नरेश यशोवर्मन। अगला है ग्वालियर अभिषेक और इसके शासक है प्रतिहार नरेश भोज। देवपाड़ा अभिलेख और इसके शासक है बंगाल शासक बंगाल शासक विजय सेन। और आखिरी है भीतरी व जूनागढ़ अभिलेख और इसके शासक है स्कंद गुप्त। तो ये थे हमारे अभिलेख और उसके शासक। इसमें से भी अक्सर एग्जाम में एक नंबर का पूछ लिया जाता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। चलिए आगे देखते हैं। अगर अभी तक आपने Examdwar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन चल रहा है। साथ ही आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी सभी के सेशन मिलेंगे। तो इससे पहले पॉलिटी के सेशन आ चुके हैं, ये हिस्ट्री का सेशन चल रहा है। चलिए आने वाले समय में ज्योग्राफी और, और इकोनॉमिक्स का भी सेशन हम जो बहुत ही जल्दी लाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। फिर आगे क्या है, तो मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित है? तो ये आंध्र सातवाहन वंश से संबंधित है। कौन सा? मत्स्य पुराण। चलिए आगे देखते हैं, विष्णु पुराण किस वंश से संबंधित है? तो ये है मौर्य वंश से। मत्स्य पुराण आंध्र सातवाहन वंश से, विष्णु पुराण मौर्य वंश से। चलिए खरोष्टी लिपि लिखी जाती है, कौन सी लिपि? खरोष्टी लिपि। तो ये दाएं से बाईं ओर लिखी जाती है। कौन सी लिपि है? खरोष्टी लिपि। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, कौन सी लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती है? तो खरोष्टी लिपि। या फिर या फिर इस तरह से आपसे पूछ लेगा कि खरोष्टी लिपि किधर से किधर लिखी जाती है, तो दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती है। अगला है, नारद स्मृति से किस वंश के विषय में जानकारी मिलती है? तो ये मिलती है गुप्त वंश के विषय में। अगला देखते हैं, स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन एवं प्रामाणिक पुस्तक कौन सी है? तो ये है मनुस्मृति। अगला है, शुंग काल का मानक ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मनुस्मृति को। क्या? शुंग काल का मानक ग्रंथ। अगला है, स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी किस ग्रंथ में कहा गया है? तो ये शतपथ ब्राह्मण में कहा गया है। किसमें? शतपथ ब्राह्मण में। क्या? स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी। चलिए अगला आगे देखते हैं। अगला हमारा महाभारत का प्रारंभिक उल्लेख अवश्यलायन गृहसूत्र में मिलता है। प्रारंभ में इसमें मात्र अठासी सौ श्लोक थे। इसका नाम जय संहिता था। किसका? महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या था? जय संहिता। ये ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, आपसे पूछ लेगा महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या था या फिर जय संहिता किसका प्रारंभिक नाम था। ये एक नंबर का क्वेश्चन सीधे डायरेक्ट ऐसे बनता है कि कि महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या था, तो जय संहिता, या फिर जय संहिता किसका प्रारंभिक नाम था, तो ये जय संहिता किसका नाम था, तो ये था महाभारत का। चलिए आगे देखते हैं। कुछ समय पश्चात यह बढ़कर चौबीस हजार श्लोक हो गया और भारत नाम से प्रसिद्ध हो गया। अंत में एक लाख श्लोक होने के कारण इसे सत साहित्य संहिता या महाभारत कहा जाने लगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला देखते हैं। बौद्ध स्तंभ लेख किससे जानकारी मिलती है? बौद्ध स्तंभ लेख की किससे जानकारी मिलती है? तो ये शुंग काल की मिलती है। हेनसांग ने अपनी यात्रा वृत्तांत का वर्णन किस पुस्तक में किया है? हेनसांग किसमें किया है? सी यू की में, सी यू की। अरबी भाषा की पुस्तक किताब उल हिंद की रचना किसने की थी? यह भी क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। किताब उल हिंद की रचना किसने की थी? तो अल बरूनी ने। चलिए, और ये किस भाषा में पुस्तक थी? तो अरबी भाषा में। आपसे पूछ लेगा किताब उल हिंद की रचना किस भाषा में की गई थी? तो अरबी भाषा में। चलिए आगे देखते हैं। अगला है, मार्को पोलो द्वारा किस राज्य की यात्रा का उल्लेख मिलता है? तो यह है पांड्य राज्य की। किसके द्वारा? मार्को पोलो द्वारा। पतंजलि के महाभाष्य से किस वंश के इतिहास का पता चलता है? तो ये चलता है शुंग वंश का। आगे देखते हैं, पुरालेख विद्या से क्या अभिप्राय है? शिलालेखों का अध्ययन। किससे? पुरालेख विद्या से शिलालेखों का अध्ययन का अभिप्राय है। अगला है, पुरावशेष का महानतम अन्वेषक किसे माना गया है? तो ये माना गया है डार्विन को। अगला है, इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत किस नाम से प्रसिद्ध है? तो इब्न बतूता का जो यात्रा वृत्तांत है वो रेहला नाम से प्रसिद्ध है। क्या? रेहला। हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म का अध्ययन किया था? तो ये किया था नालंदा विश्वविद्यालय। कौन? हेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म का अध्ययन किया था। चलिए आगे देखते हैं। आगे हमारा चीनी लेखकों का वर्णन। जो चीनी लेखक है उनका वर्णन है। पहले क्या है? लेखक, फिर समय कब से कब तक, फिर रचनाएं उनकी और उनकी यात्री विवरण, यानी उन्होंने जो यात्रा के दौरान जो देखा था उसके बारे में है। सबसे पहले है चीनी यात्री कौन है? फाह्यान, तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह ईस्वी। भारत दशा का का विवरण है।
रचनाएं कौन सी है? भारत दशा का विवरण। यह प्रथम चीनी यात्री था। कौन? फाहियान प्रथम चीनी यात्री था जिसने चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के समय भारत की यात्रा की थी। इसने गुप्त काल में वस्तु विनिमय का माध्यम कौड़ियों तथा चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रासाद को देवनिर्मित बताया है। अगला है ह्वेनसांग। पहला था फाहियान, दूसरा है ह्वेनसांग, छह सौ उनतीस से छह सौ पैंतालीस ईस्वी। इसकी रचना है सी यू की। इसने यात्री विवरण में दिया है ह्वेनसांग सम्राट हर्षवर्धन के समय भारत आया। इसने हर्ष को शीलादित्य की उपाधि से विभूषित किया। इसे यात्रियों का राजकुमार, किसको? ह्वेनसांग को। पूछ लेगा यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है, तो ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। शाक्य मुनि और नीति का पांडित्य भी कहा जाता है। किसको? ह्वेनसांग को। ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार, शाक्य मुनि और नीति का पंडित भी कहा जाता है। अगला है इत्सिंग, छह सौ तिहत्तर से छह सौ पचहत्तर ईस्वी में इसकी रचना है प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षुओं की आत्मकथाएं। चीनी बौद्ध यात्री जो नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययनरत रहा। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या इसमें सती प्रथा का प्रथम लिखित साक्ष्य पाँच सौ दस ईस्वी के भानुगुप्त के एरन अभिलेख से प्राप्त होता है। किसका? सती प्रथा का प्रथम लिखित अभिलेख भानुगुप्त के एरन अभिलेख से। अगला देखते हैं, अगला हमारा पाषाण युगीन अनुसंधान आरंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये दिया जाता है रॉबर्ट ब्रूसफुट को। किसको? रॉबर्ट ब्रूसफुट को दिया जाता है पाषाण युगीन अनुसंधान आरंभ करने का श्रेय। अगला है मानव इतिहास का प्रारंभिक काल क्या कहलाता है? तो ये पूरा पाषाण काल कहलाता है। प्राचीन भारत के औजार और अस्त्र शस्त्र बनाने के लिए निवासी किस पदार्थ का प्रयोग करते थे? तो ये पत्थर का प्रयोग करते थे। कौन से? प्राचीन भारत के औजार और अस्त्र शस्त्र बनाने के लिए। प्राचीन भारतीय और भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का खंड था? तो ये जम्बू द्वीप का खंड था। चलिए आगे देखते हैं, सर्वप्रथम मानव सदृश प्राणी जो होमोसेपियंस से प्रजातीय रूप से भिन्न था उसे सामान्यतः किस रूप में जाना जाता है? तो उसे जाना जाता है पिथेकैंथ्रोपस के रूप में। किसके? पिथेकैंथ्रोपस के रूप में। भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये हथनौरा यानी नर्मदा घाटी से प्राप्त होता है, हथनौरा से। अगला है पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष किस पुरा स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो ये हुए हैं मेहरगढ़ से। आगे देखते हैं जुते हुए खेत, ये भी काफी अक्सर पूछा जाता है। जुते हुए खेत का साक्ष्य किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुआ है? तो ये कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। कौन सा? जुते हुए खेत।
चलिए आगे देखते हैं, वृहत पाषाण स्मारकों की पहचान किस रूप में की गई है? तो ये मृतकों को दफनाने के स्थान के रूप में की गई है। प्राचीनतम स्थानीय जीवन के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये हुए हैं मेहरगढ़ से। अगला देखते हैं, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तो ये किया था तांबा का। प्रशस्तर युग के लोगों के पास प्रथम घरेलू पशु कौन सा था? तो ये था कुत्ता। क्या? प्रशस्तर युग यानी स्टोन एज के लोगों के पास प्रथम घरेलू पशु कौन सा था? तो ये था कुत्ता। आगे देखते हैं, उल्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ किस काल से माना जाता है? तो ये मध्य पाषाण काल से माना जाता है। किसका? पशुपालन का प्रारंभ। अगला है, मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो ये आदमगढ़ से मिले हैं। मानव द्वारा खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम किस काल में प्रारंभ हुई थी? तो ये नौ पाषाण काल में प्रारंभ हुई थी। मानव द्वारा प्रयोग में लाया जाने वाला प्रथम अनाज कौन सा था? तो ये था जौ। मानव द्वारा सर्वप्रथम कौन सा अनाज प्रयोग में लाया गया था? तो जौ। चाकोलिथिक युग को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ये ताम्रपाषाण युग के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, ताम्रपाषाणकालीन स्थल। स्थल राज्य किस राज्य में है और प्राप्त साक्ष्य वहां से क्या प्राप्त हुआ है? सबसे पहले इमाम गांव। इमाम गांव कहाँ पड़ता है? तो ये महाराष्ट्र में पड़ता है। यहाँ से जो प्राप्त हुआ है वो है कच्ची मिट्टी के मकान व गोलाकार गड्ढों वाले मकान के साक्ष्य मिले हैं। कहाँ से? इमाम गांव से। और ये कहाँ है? महाराष्ट्र में है। दूसरा है दायमाबाद। दायमाबाद भी महाराष्ट्र में है और यहाँ से कलश, समाधान और कलश को घरों के फर्श के नीचे रखने का प्रमाण मिला है। सबसे बड़ा ताम्र पाषाणिक स्थल है। अब है नौदा टोली, ये भी महाराष्ट्र में है। इसका उत्खनन एच डी सांकालिया द्वारा चित्रित काले मृदुभांड का प्रयोग का प्रमाण मिला है। कहाँ से? नौदा टोली से। नेवासा, ये भी महाराष्ट्र में है। यहाँ से क्या मिला है? तो पटसन का प्रथम साक्ष्य और लाल तल पर काली डिजाइन वाले चाक निर्मित बर्तनों के प्रमाण यहाँ से प्राप्त हुए हैं। और अंतिम है ताम्रवती, ये कहाँ है? तो ताम्रवती राजस्थान में है। यहाँ से प्राप्त काले मृदभांड सफेद रैखिक चित्रों से सजे रहते हैं। किसे? सफेद रैखिक चित्रों से सजे रहते हैं यहाँ के मृदुभांड। और ये कहाँ है? ताम्रवती राजस्थान में। अब है नौ पाषाण काल का सर्वप्रथम प्रयोग वर्ष अठारह सौ पैंसठ में सर जॉन लुबाक ने किया था। किसने? सर जॉन लुबाक ने। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं अगला क्या है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के प्रथम महानिदेशक कौन थे? तो ये थे जॉन मार्शल। किसके? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक, प्रथम महानिदेशक जॉन मार्शल।
भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है भारतीय पुरातत्व का जनक। अगला देखते हैं, भारत के किस आरंभिक पुरापाषाण युग के शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो ये भीमबेटका, भीमबेटका कहाँ है? तो ये मध्य प्रदेश में है, यानी भीमबेटका से प्राप्त हुए हैं। कुंभकारी मिट्टी के बर्तन बनाने की कला, कुंभकारी किसको कहते हैं? तो मिट्टी के बर्तन बनाने की कला को कुंभकारी करते हैं। तो कुंभकारी के सर्वप्रथम प्रमाण किस युग से प्राप्त हुए हैं? तो नवपाषाण काल से प्राप्त हुए हैं। आगे है पेबल उपकरण संबंधित है निम्न पुरापाषाण काल से। कौन से उपकरण? पेबल उपकरण। आगे है तामवती के नाम से कौन सी संस्कृति प्रसिद्ध है? तो यह है आहार संस्कृति। किससे? तामवती। माइक्रोलिथिक औजार संबंधित है किससे? मध्यपाषाण काल से। कौन से औजार? माइक्रोलिथिक औजार। आगे देखते हैं बेलन घाटी से प्राप्त औजार किस काल से संबंधित है? तो ये संबंधित है निम्न पुरापाषाण काल से। बेलन घाटी से प्राप्त औजार कौन से? निम्न पुरापाषाण काल से। आगे है मानव की आखेटक और खाद्य संग्राहक की अवस्था किस काल से जुड़ी हुई है? तो ये पुरापाषाण काल से जुड़ी हुई है। अगला देखते हैं ताम्र पाषाण कालीन संस्कृति में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे उत्तर दक्षिण दिशा में रखकर दफनाते थे। अगला देखते हैं भारत के दो सर्वाधिक प्राचीन ज्ञात मध्य पाषाण कालीन स्थल कौन से हैं? तो ये है महदहा और सराय नाहर राय। क्या है? महदहा और सराय नाहर राय। आधुनिक मानव होमोसेपियंस का प्रादुर्भाव कब हुआ था? तो ये उच्च पुरापाषाण काल में हुआ था। अगला देखते हैं क्वार्टजाइट पत्थरों के स्थान पर जैस्पर, चौट आदि के पत्थर सर्वप्रथम कब प्रयुक्त हुए? तो ये मध्य पाषाण काल से प्रयुक्त हुए हैं। आगे देखते हैं अग्नि का उपयोग करना मानव ने सर्वप्रथम कब सीखा था? तो ये सीखा था नवपाषाण काल से। किसका उपयोग? अग्नि का, नवपाषाण काल से सीखा गया था। चलिए भारत में जीवाश्म का एकमात्र प्रमाण कहाँ मिला है? तो ये शिवालिक पहाड़ी से मिला है। किसका? जीवाश्म का। अगला देखते हैं भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? तो ये हुए हैं मेहरगढ़ से। कपास के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, ये भी मेहरगढ़ से ही प्राप्त हुए हैं। चलिए आगे देखते हैं हड्डी निर्मित उपकरण किस भारतीय पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो ये सराय नाहर राय से प्राप्त हुए हैं हड्डी निर्मित उपकरण। गौरिक मृदभांड पात्र का नामकरण कहाँ से हुआ है? तो हस्तिनापुर से हुआ है। अगला है सिंधु घाटी सभ्यता के मुख्य स्थल मोहनजोदड़ो, चंदूदड़ो, सुतको सुतकागेंडोर, हड़प्पा और कोटजादी वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। कौन कौन से? मोहनजोदड़ो, चंदूदड़ो, सुतकागेंडोर, हड़प्पा तथा कोटदीजी, ये सभी पाकिस्तान में स्थित है। चलिए आगे देखते हैं नौ पाषाणकालीन स्थल, स्थल और राज्य। बुर्जहोम ये कश्मीर में है। कब्रों में मालिक के साथ कुत्ते दफनाने के साक्ष्य यहाँ से प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? बुर्जहोम से। और बुर्जहोम कहाँ है? कश्मीर में। गुफ कराल यहाँ ये भी कश्मीर में है और यहाँ से कृषि व पशुपालन के साक्ष्य, हड्डी निर्मित औजार, धूसर मृदभांडों का प्रमा-, प्रमाण, सिलबट्टा व हड्डी से निर्मित सुई के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अगला है मेहरगढ़, और मेहरगढ़ कहाँ है? तो ये पाकिस्तान में है। गेहूं की तीन व जौ की दो किस्मों की खेती के प्रमाण मिले हैं यहाँ से। कच्ची मिट्टी के आयताकार मकान और प्राचीनतम स्थानीय जीवन के साक्ष्य मेहरगढ़ पाकिस्तान से प्राप्त हुए हैं। चलिए अगला है मद महदहा, ये उत्तर प्रदेश में है। गोलाकार झोपड़ियों के प्रमाण, धान के अलावा जौ की खेती व पशु बाड़ा के भी साक्ष्य मिले हैं। कहाँ से? महदहा उत्तर प्रदेश से, वर्तमान में उत्तर प्रदेश। कुलिलढवा ये भी उत्तर प्रदेश में है। धान की खेती के प्रमाण प्राप्त हुए हैं, जो धान की खेती का भारत में ही नहीं बल्कि विश्व में सबसे प्राचीन साक्ष्य माना जाता है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है संगन कल्लू। संगन कल्लू राख के टीले प्राप्त हुए हैं जो बेलारी जिले में अवस्थित है और ये कहाँ है? तो ये कर्नाटक में है। अब है पिकली हल, राख के ढेर व निवास स्थल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और ये भी कहाँ है? तो ये भी कर्नाटक में है। अब है चुपानी मांडो, मधुमक्खी के छत्ते जैसी झोपड़ियों, ज्यामितीय आकार के सूक्ष्म पाषाण व हस्त निर्मित मृदभांड के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ये कहाँ है? चुपानी मांडो, ये उत्तर प्रदेश में है। चलिए आगे चलते हैं। अगला है सातु सारू तारू, गुवाहाटी के समीप उत्खनन से आदिम कुल्हाड़िया व चित्रित मृदभांड प्राप्त हुए हैं और ये सातु सारू तारू कहाँ है? तो ये असम में है। अब है चिरांद, हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं जो प्रायः हिरणों के सींगों से निर्मित है और चिरांद कहाँ है? तो ये बिहार में है। अब है दाओजली, पशु कृषि व पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहाँ से? दाओजली से। और दाओजली कहाँ है? तो ये असम में है। तो आज का हमारा ये सेशन था हिस्ट्री का। इससे पहले पॉलिटी का दो क्लास हो चुका है, ये तीसरा क्लास था, हिस्ट्री का पहला क्लास था। आपको ये सेशन कैसा लगा आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। साथ ही हम आने वाले समय में ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स के भी सेशन लेके आएंगे, तो आप हमारे चैनल Examdwar को सब्सक्राइब कर लिए। सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है, उसे भी प्रेस कर ले, जिससे हर हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। आप हमारे च-, आप हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।